सभी बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे थे नीट के जो PYQs पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के, उनका सोल्यूशन प्रोवाइड कर रहे थे। उसके तहत Electric charges and field, ये क्लास ट्वेल्थ का पहला चैप्टर है, इसके क्वेश्चन डिस्कस कर रहे थे। ठीक है, इसके कुछ क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं, उनको इसी प्लेलिस्ट में डाल दिया है। जो प्लेलिस्ट बनी होगी Electric charges and field की, उसमें देख लीजिएगा। अब पेशे खिदमत है नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए, ये क्वेश्चन PMT1995 में पूछा गया है। पहले क्वेश्चन पढ़ लिया जाए। क्वेश्चन कहता है कि एन electric dipole, दिमाग में आकर dipole क्या होता है, consisting of two opposite charges, मतलब एक प्लस में एक माइनस है, और चार्ज दिया है two into ten power minus six coulomb, each separated by distance three centimetre. दोनों के बीच की दूरी हम टू एल मानते हैं, आप एल भी मान सकते हैं, वो है two three centimetre. Are place in an electric field, एक electric field में रखा गया है, तो उस पर टॉर्क कितना एक्ट करेगा। देखो पहले क्वेश्चन देख लिया जाए। भाई एक electric an electric dipole consisting of two opposite charges, charges दिया हुआ है, यानी कि क्यू लिखे दे रहे हैं two into ten power minus six coulomb, और दोनों चार्जेस के बीच की दूरी को आप जनरली क्या मानते हैं, टू एल। मान लीजिए कोई स्टैंडर्ड बुक आप पढ़ रहे हो, कोई फॉरेन राइटर की बुक पढ़ रहे हो, तो उसमें एल लिखा हो, तो कंफ्यूज ना होना, दोनों के बीच की दूरी है, आप टू एल मानो या मैं उसको कैपिटल एल मानूं, बात बराबर है। ठीक है, ये थ्री सेंटीमीटर बोले तो ten power minus two metre, और एक electric field में रखा गया है, electric field की वैल्यू दी है two into ten power five newton per coulomb, तो टॉर्क निकालना है। अब आप कहेंगे साहब ये बताइए कि टॉर्क तो होता है पी साइन थीटा, थीटा तो दिया नहीं गया है, तो सिंपल सी बात है वो आपसे मैक्सिमम टॉर्क पूछ रहे होंगे, भाई अधिकतम कितना हो सकता है, टॉर्क तो जीरो भी हो सकता है। तो यहाँ पर हम मैक्सिमम टॉर्क के बारे में बात कर रहे हैं, यानी कि मैं टॉर्क जो निकालूंगा मैक्सिमम निकालूंगा तो थीटा उसमें 90 हो जाता है। तो हम जानते हैं टाउ मैक्स जो होता है कितना हो सकता है टॉर्क, भाई जब थीटा नहीं दिया गया है तो क्या करेंगे, तो जीरो भी हो सकता है, लेकिन मैक्सिमम कितना हो सकता है उसके बारे में बात करेंगे। तो हम जानते हैं पी साइन थीटा होता है, पी साइन थीटा होता है, और पी क्या होता है, क्यू इंटू दोनों चार्जेस के बीच की दूरी है। ध्यान रखिएगा, टू क्यू एल मत रट लीजिएगा, केवल क्यू इंटू दोनों चार्जेस की दूरी into E into sine theta को 90 मान लिया। अब वैल्यू उठा के रख दिया जाए, है ना, तो देखिए यहाँ है ना, हाँ आ जाएगी वैल्यू। क्यू कितना दिया है, two into ten power minus six into two L पूरा दिया है, three into ten power minus two into E है आपका three into two into Two into ten power five. अब साइन नाइन्टी वन होता है, इसको कैलकुलेट कर लिया जाए। तो इसको जब हम कैलकुलेटेंगे, मतलब इंग्लिश हिंदी मिक्स कर रहे हैं हम, तो देखिए टाउ मैक्सिमम कितना निकलेगा, टाउ मैक्स तीन दूनी छः दूनी बारह इंटू टेन पावर माइनस छः माइनस दो माइनस आठ और माइनस आठ प्लस तीन माइनस का तीन, तो बारह इंटू टेन पावर यही है ना, हाँ ठीक है, बारह into ten power minus three newton metre आएगा। एक बात ध्यान रखिएगा, एक तो टेन पावर में आंसर में डेसिमल एक डिजिट बाद होना चाहिए, लेकिन नहीं है तो क्या करोगे। इसकी यूनिट भी ध्यान रखिएगा कि मान लिया वो कंफ्यूज करने के लिए आपको वैल्यू तो सेम दे दें और एक में न्यूटन मीटर दे दें, एक में न्यूटन मीटर स्क्वायर दे दें, और आप केवल वैल्यू देख रहे हो। तो ये ध्यान रखिए फोर्स इनटू डिस्टेंस होता है टॉर्क, इसका यूनिट न्यूटन मीटर होता है, तो वो यूनिट ना चेंज कर दें, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। डेसिमल इधर उधर करके वैल्यू चेंज ना कर दें, ये ध्यान रखिएगा। तो हर चीज़ ध्यान रखना, छोटी सी बात करेंगे थोड़ा सा ट्विस्ट कर सकते हैं। तो this was the question of PMT1995। आपको लगे कि आपकी हेल्प हम कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नहीं तो आप विजिट करके आगे निकल सकते हैं। ओके, नमस्कार।